मित्रो नमस्कार आज मैं आपके सामने मेरा 26 जादू दिखाने जा रहा हूँ यह जादू हेरी हुड़नी स्ट्रीट पर दिखाया करता था इसे डायमो भी दिखाया करता है देखिए मेरे हाथ में यह एक दस का नोट है मैं इस दस के नोट को आपके सामने फोल्ड कर देता हूँ फोल्ड करने के बाद मैं इसके उपर फूक लगाता हूँ या सामने वाले से फूक लगवाता हूँ फूक लगा करके जब इस नोट को खोलता हूँ तो देखिए यह दस का नोट आपके सामने 20 के नोट में परिवर्तित हो गया है यह जदू कैसे हुआ चलो एक बार हम फिर इस जदू को देखते हैं मैं इस 20 के नोट को आपके सामने फोल्ड कर रहा हूँ फोल्ड करने के बाद इस पर फूक लगाँगा और इसको वापिस खोलूँगा देखिए यह वापिस खोलने के बाद फिर दसके नोट में परिवर्तित हो गया है यह जदू कैसे हुआ इस जदू का क्या रहस्य है इसको जानने के लिए आप सबसे पहले सबस्क्राइब कीजिए गंटी वाला बटन भी दबाईए और उसके बाद मैं आपको इसका रहस्य बताने जा रहा हूँ यह जदू दाइमो भी दिखाआ करता है देखे मेरे पास यह एक दसका नोट है और इस दसके नोट के साथ एक दूसरा नोट اور है वो है बीस का नोट देखे यह बीस का नोट इस नोट के दसके नोट के ठीक पिछे है जो दिखाते हैं समय मेरे अंगुठे के नीचे दबा हुआ था यह नोट इसके पिछे चिपका हुआ है एक कौने पर उल्टा देखिए यह कौने पर चिपका हुआ है जब मैंने इस ज़र्दू को दिखाया था उस समय यह भी इसका नोट मैंने फोल्ड करके मेरे अंगुठे के नीचे छुपा रखा था अब यह दिखाई नहीं देता है केवल दसका नोट दिखाई देता है और जब दसके नोट को मैं फोल्ड करता हूँ और फोल्ड करने के बाद जब मैं इसके उपर फोंग लगाने के बाद करता हूँ तब इसको गुमा देता हूँ और 20 का नोट खोल देता हूँ देखिए अब ये 20 का नोट हो गया अच्छा जादू है बच्चों को दिखाईए मित्रों को दिखाईए मनोरण जन कीजिए इससे पहले मेरे 25 जादू हो रहे वो भी आप देखिए 27 जादू में तब तक के लिए धन्यवाद लेकिन कोमेंट करना ने बुलें कोई जादू सीखना है वो कोमेंट में लिखिए मैं आपको जरूर सीखाऊंगा बताऊंगा तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार